तो दोस्तों Pakistan women's domestic T twenty जो चल रहा है लगातार अच्छा जा रहा है। कल भी अच्छा गया, परसों भी गया, तरसों भी गया, यानी पूरे सीरीज अच्छा गया। इनके अलावा मेंस का भी जो होता है पाकिस्तान डोमेस्टिक का जितना मैच, सारे मैच हम लोगों के लिए बहुत बढ़िया जाता है भगवान की कृपा से। लेकिन देखो मेरे भाई, ऐसे मैच का लाइनअप नहीं आएगा तो अच्छा होगा। बाकी सारे चैनल वाले बोलेंगे कि लाइनअप आएगा तो फाइनल टीम दूंगा, नहीं तो नहीं। लेकिन आपका भाई एक ऐसा है जो हमेशा से, जब से मैंने फैंटेसी स्टार्ट किया तब से मैं यही बोलता हूँ कि जिस मैच का लाइनअप नहीं आएगा वो मैच और भी ज़बरदस्त जाएगा। अब देखते होंगे हमारा पूरा रिकॉर्ड दो तीन साल का उठा लो, बिना लाइनअप वाले मैच में हम लोगों ने इतना प्रॉफिट किया, इतना प्रॉफिट किया कि कितना किया। लगातार वही हो रहा है। हालांकि देख रहे हैं एक दो में से लाइनअप हो रहा है, बहुत बुरा लगता है। मैं तो यही चाहता हूँ लाइनअप ना आउट हो। आपका भाई का प्लेइंग इलेवन मिल जाता है मेरे भाई, टेंशन आप लोग मत लेना। लास्ट मिनट तक एक्टिव रहना, वहीं तो मज़ा है। हम लोग का सारे प्लेयर खेले, ओपोनेंट का ना खेले, और इससे बड़ी चीज़ क्या हो सकती है। और हमेशा होता है एक दो में से लाइनअप हो रहा है, फिर भी प्रॉफिटेबल जा रहा है, कोशिश यही रहेगी। तो मेरे भाई यहाँ पर मैच जो कवर करने के लिए आया हूँ, LAH-W vs MUL-W के बीच मुकाबला खेला जाएगा। आज देखो पंद्रह अगस्त, सॉरी छब्बीस जनवरी है। छब्बीस जनवरी की हार्दिक शुभकामनाएं। झंडे को सलामी दो, उसके बाद मुझे जिलेबी दो, तो ये सब आपको करना है, खुशी की दिन है। हालांकि इस मैच में भी हम लोग खुशी लाने का प्रयास करेंगे। तो मेरे भाई ऐसे मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हो ना, बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। भाई ऐसे मैच का लाइनअप नहीं आता, प्लेइंग इलेवन दूंगा जिससे विनिंग के चांस दोगुना। फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ, जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही तो देता हूँ। तो मेरे भाई जैसा कि हमारा वीडियो देख रहे होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, मोर पे क्लिक करना ताकि बड़ा दिखेगा। और ये टेलीग्राम चैनल ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी है, इस पे क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे। या फिर ऐसा भी कर सकते हो, फर्स्ट कमेंट पे ही क्लिक करना। फर्स्ट कमेंट पे जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे, नीचे आपको टॉप पे यानी कि सबसे ऊपर टेलीग्राम चैनल का सेम लिंक मिलेगा, सौरभ सामाजिक चौरासी ब्लू कलर पे, इस पे क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे। तो मेरे भाई यहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना। पचपन के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा। यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट लिंक से जुड़ोगे और बिल्कुल फ्री का फायदा आप उठा सकते हो। तो मेरे भाई यहाँ से देखोगे गुल ई उसवा की बात किया, तीन ओवर इन्होंने गेंदबाजी की, सत्रह रन दिया। नूर की बात किया, चार ओवर इक्कीस रन देकर एक विकेट, अच्छी गेंदबाजी। ए बिलाल ने चार ओवर की अच्छी गेंदबाजी की, हालांकि विकेट लेस गया। अंबेर की बात की जाए, दो ओवर डाला, चौबीस रन दिया, थोड़ी सी इनको पिटाई पड़ी।
रहमत की बात की जाए, काफ़ी शानदार गेंदबाजी, सबसे सटीक रहा, इकोनॉमी भी चार ओवर में मात्र पंद्रह रन एक विकेट। इस राजपूत पार्ट टाइम गेंदबाजी एक ओवर डाला। गुल रुख की बात करें, भाई पार्ट टाइम गेंदबाजी, लेकिन इनका बल्लेबाजी देखोगे ना पूरे सीरीज में धमाकेदार बल्लेबाजी कर रहा है। अब गुल फिरोजा की बात करें, यहाँ से देख सकते हो गुल फिरोजा ने यहाँ पर अड़सठ का योगदान दिया, गुल रुख ने यहाँ पर चौदह का योगदान दिया। खासकर गुल फिरोजा के ऊपर बात किया जाए, हर हर मैच में लगातार अच्छा से अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। अगला में देखोगे यहाँ पर ईमान ने दो विकेटें ले गई। इनके अलावा टी रूबव की बात की जाए दो विकेटें, गुल ई उसवा की बात का चार ओवर सत्रह रन देकर एक विकेटें, नोरेन भी यहाँ से एक विकेट ले। गुल रुख की बात किया, पार्ट टाइम हर बार गेंदबाजी करा और हर बार एक विकेट ले जा रहा है। बल्लेबाजी यहाँ पर देखो गुल रुख पांच नाबाद रहे। इनके अलावा ए मसूद ने यहाँ पर अंठावन, गुल फिरोजा इनके ऊपर नजर रखना उनचालीस का योगदान दिया। इनसे पहले कितना का योगदान दिया? इनसे पहले अड़सठ का योगदान दिया, इस बार इन्होंने उनचालीस का योगदान दिया। अगला गेंदबाजी यहाँ पर देखा जाए, ईमान ने चार विकेटें ले गए तो ए बिलाल ने दो विकेटें ले गए, ये रहा। और देखा जाए मेडन एक ओवर ई इसवा ने यहाँ पर गुल ई इसवा ने डाला, अच्छी गेंदबाजी की, विकेट ले जरूर गया। गिल फिरोजा की बात के इकसठ का योगदान दिया, भाई कमाल की प्लेयर है। गुल रुख ने भी अट्ठाईस, साथ में पार्ट टाइम गेंदबाजी, तो भैया कमाल का है, इसका टीम एक अच्छे लय में दिखाई दे रहा है। क्या एक कांटे का टक्कर होगा? वैसे निदा डर की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग है, लेकिन इनकी भी टीम अच्छा करके आ रही है, तो ये देखना दिलचस्प होगा। बाकी ज़्यादा कुछ देखने की हमें नहीं लगता कि ज़रूरत है। बाकी मेरे भाई लाहौर की देखा जाए लगातार इसका मुकाबला हम लोग कवर कर रहे हैं, तो इनका स्कोर कार्ड मायने नहीं है, लेकिन फिर भी देखेंगे। एन संधू सबसे अनुभवी, सबसे बेस्ट इंटरनेशनल प्लेयर, पिटाई पड़ी तीस रन। जी फतीमा गजब का लेग स्पिन गेंदबाजी कर रही, लगातार सीरीज में अच्छा करके आ रही है, मेडन के साथ ले गई दो विकेटें। निदा डर दो ही ओवर डाला, उम्मीद हमारा भी यही था कि ये ज़्यादा ओवर आज करेगी नहीं, इनका बल्लेबाजी भी नहीं आएगा। और सेम मैंने इनको कैप्टनसी नहीं दिया, हालांकि हमारा कैप्टन भी धोखा दे गया, लेकिन वीसी ने वर्क किया और हम लोगों ने वन साइडेड विन किया। विश्वा मारू पार्ट टाइम गेंदबाजी कर गई, मात्र तीन रन दिया। पहले ये बहुत ज़्यादा गेंदबाजी करती थी, अच्छा गेंदबाज है, हालांकि अभी नहीं करती है। एक काई नाथ ने यहाँ पर चार ओवर की अच्छी गेंदबाजी कर छब्बीस रन दिए, हालांकि ये भी विकेट ले गई। इन याकूब की बात के चार ओवर अठारह रन देकर एक विकेट, इस प्रकार से इनका रहा गेंदबाजी अटैक। अब यहाँ से बल्लेबाजी देखेंगे, इस समास लगातार दो मैच में मैंने इनको ड्रॉप किया, लोगों ने इनको पिक किया, वहां पर दोनों बार फ्लॉप गया। अब लोगों ने ड्रॉप किया, मैंने इनको पिक किया, हिट कर गई। तो भैया हमारे अनुसार ये चल रही है, ये लकी प्लेयर है। सिद्रा अमीन बल्लेबाजी में सबसे बेस्ट, ये पाकिस्तान डोमेस्टिक सीरीज में उठाकर देखोगे तो इनसे बढ़िया बल्लेबाजी कोई नहीं कर रहा है। बिस्वा मारूफ टेक्निकल बल्लेबाज है, रुक कर खेलते, विकेट जल्दी अपना फालतू में देती नहीं, और साथ में इन्होंने पार्ट टाइम दो ओवर गेंदबाजी की, भाई सोने में सुहागा वाली बात है।
तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट है कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। अब बात करेंगे लाहौर वोमेन्स का जो बेस्ट प्लेयर है उनके ऊपर, बिस्मा मारूफ का नाम आता है, सिद्रा अमीन का नाम आता है, नीदा डर यहाँ से आएगा, एन याकूब भी ठीक ठाक है, वैसे ज़्यादा खास ऑप्शन नहीं है, रिस्क ले सकते हो। एन संधू जी फतिमा को पिक करना होगा, यहाँ से एफ खान के जगह यहाँ पर खेला था ए कायनात, तो चार ओवर इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की, जीएल के लिए बहुत बढ़िया साबित होगा, आप चाहो तो जीएल पे ट्राई कर सकते हो। बाकी हम लोग दूसरे टीम की तरफ चले तो विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ से देखोगे जी फिरोजा लगातार अच्छा कर रही है तो पिक तो करना चाहिए। बल्लेबाजी सेक्शन में देखोगे गुल रुख की बात किया, पार्ट टाइम गेंदबाजी साथ में बल्लेबाजी, इनके ऊपर बाद में आते हैं। यू हानी लगातार देखोगे इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है, लेकिन कुछ मुकाबले इन्होंने अंत का खेला नहीं, इस वजह से मैं इनको ड्रॉप करके चलता हूँ। एन अल इमन को यहाँ से मैं पिक करता हूँ। बाकी यहाँ से गेंदबाजी में देखोगे जी उसवा को यहाँ से पिक कर सकते हो, टी रुबब को पिक कर सकते हो, यहाँ से जी उसवा को यहाँ से पिक करता हूँ।
तो दोस्तों डीडी वर्सेस सीसीएच के बीच बांग्लादेश प्रीमियर लीग टी ट्वेंटी खेला जाएगा। देखो बांग्लादेश टी ट्वेंटी लीग कल तो नहीं था, परसों था, परसों हम लोगों ने कवर किया, मिनी जीएल अल्ट्रा क्लीनशिप गया, मिलकर हम लोगों ने पैसा कमाया।
इनके अलावा यहाँ से पार्ट टाइम गेंदबाजी साथ में फुल टाइम बल्लेबाजी जी रुक को यहाँ से पिक किया हूँ। अब अगला प्लेयर कौन होना चाहिए, तो यहाँ से फिलहाल के लिए मैं टी रुबाब को यहाँ से पिक कर लेता हूँ, लेकिन हमारे टीम पे लाइनअप के बाद टॉस अपडेट में चेंज होगा तो हमारे टीम पे भी चेंज होगा, ये आपको देखने को मिल सकता है।
नाइट में साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी बड़े बड़े प्लेयर रिकोल्सन वंडर दूसन बड़े बड़े पे रिस्क लिया गया, वो भी सफल रहा, वन साइडेड विन किए। सुबह के टाइम कल मॉर्निंग में वोमेन का फाइनल मुकाबला था, वहां पर भी हम लोगों ने वन साइडेड फर्स्ट टीम से मिनी जीएल आया।
फिलहाल मैं कैप्टन वीसी अभी सेफ जा रहा हूँ, लेकिन आपको क्या लगता है कि मैं सेफ जाने वाला हूँ? लगातार रिस्क लेता हूँ, वो भी लॉजिकल रिस्क, तो मैं तो रिस्क लूंगा, लेकिन फिलहाल के लिए ये टीम सेव कर लो।
दूसरा अंडर 19 देखा जाए जो टीम दिया गया प्रॉफिटेबल रहा और वीडियो टीम से वहां भी मिनी जीएल आया।
बाकी फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं।
यानी भगवान की कृपा से लगातार अच्छा जा रहा है, तो उम्मीद करेंगे यह मुकाबला भी हम लोगों के लिए बेहतर जाए।
आशा करता हूं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो कि यह मुकाबला हम लोगों के लिए अल्ट्रा क्लीनशिप जाए, मिलकर पैसा छापे कमाए।
तो मेरे भाई बांग्लादेश प्रीमियर लीग मुकाबले हमारे साथ खेलना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
लेकिन याद रखना कितनों भी फाइनल टीम में दे दो, लास्ट सेकेंड तक आपको एक्टिव रहना है, हर एक पल पल अपडेट का, यहीं पे विनिंग का चांस बनेगा।
तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, पचपन के सब्सक्राइबर के आसपास।
जो एक्टिव रहेगा वो प्रॉफिट भी ले जाएगा।
देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट देख रहे हो ना, इस पर क्लिक करोगे मेरे भाई तो पहला।
तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं, आगे का मैच के बारे में अपडेट भी करते हैं।